तो गाइस IQ पिछले कुछ सालों से बहुत बढ़िया बढ़िया फोन लॉंच किया जा रहा है और कंपने प्राइज के हिसाब से बेश्ट परफॉमेंस के लिए जाना जाता है और कुछ लोग कहते हैं कि IQ इसे न्यू वन प्लस जो कि गलत नहीं है क्योंकि जैसे वन प्लस प्लस करता था वैसे ही IQ भी सेम कर रहा है आप IQ के IQ 9 स्रीज को दीख सकते हूं जिसमें IQ 9 SC IQ 9 और IQ 9 Pro सभी फोन्स प्राइज के रिंज के हिसाब से काफी अमेजिंग प्रवाइट करती है अगर आपको नहीं पता IQ अपने फोन्स को 5-6 महिने के बीच में अपग्रेड करता है और जैसे कि IQ 9 स्रीज जनुवरी में लौंच किया गया था इसका मतलब अब टाइम हो चुका है अपग्रेड लाने की जो कि है IQ 10 स्रीज तो IQ 10 स्रीज पहले चाइना में लौंच किया जाएगा और लौंच इवेंट 19 जुलाई को रखा गया है और लौंच के कुछ विक पहल लिए और कैमरा मोडियूल के अरौंड लोशी फिनिस्ट दिया गया है और बाकी की बैक डिजाइन लेदर लाइक फिनिस्ट दिया गया है और वाइट कलर वैरियंट में आपको थ्री कलर स्ट्रिप डिजाइन भी देखने को मिलेगा जो कि कंपनी की BMW मोटर स्पोर्ट के सा पैविलार फिनिस्ट दिया गया है और फैसिनेशन मीट्स इनोवेशन की ब्लैक कलर टेक्स भी देख सकते हूं तो फोन में तीन कैमरा दिया गया है और एक कैमरा 40x टेली फोटो लेंस के साथ आने वाला है जो कि 40x डिजिटल जूम के साथ आईगी और बगल में पावर्ड सिरीज में भी दिया गया है आगे सामने के तरफ आईक्यू 10 प्रो में कर्वड स्क्रीन और होल पंच कट आउट सिंटर में दिया गया है और आईक्यू ने अभी तक ऑफिशली स्पेसिकेशन रिवील नहीं किया है बट एक जनुएन सोर्स के तरफ से कुछ बहुत स्पेसि सद दिया जाएगा प्लस फोन की रेर साइड में 50 मेगापिक्सिल की सेंसर भी दिया जाएगा और मेन हाइलाइट इस फोन की इसकी चार्जिंग स्पीड है तो आईक्यू 9 प्रो में 120 वाट फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है जो कि सच में बहुत फास्ट चार प्रोसेसर के साथ आने वाली है और इसमें 120 वार्ट तक की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया जाएगा बट आईक्यू ने अभी तक इस आईक्यू 10 वैनियला मोडल की कोई भी इमेज़े शेर नहीं किया है लेकिन हमारे पास इसकी अनोफियल डिजाइन है जिससे झाली है